नमस्कार, स्वागत है आपका RIMC की कॉन्सेप्ट सीरीज़ में। और आज है डे 4 और आज हम लोग रेशियो का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट देखने जा रहे हैं। हर कॉन्सेप्ट को मैं इंपॉर्टेंट कह रहा हूँ क्योंकि सही में सारे कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपको यूनिटरी मेथड, आपको फ्रैक्शन, आपको परसेंटेज, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को मैं बता चुका हूँ। आते हैं रेशियो के कॉन्सेप्ट में। ओके, वैसे तो ये फ्रैक्शन की तरह ही है, मतलब अगर मैं एक्स अपॉन वाई लिखूँ तो ये फ्रैक्शन ही है, लेकिन अगर मैं x upon y is equal to one upon two लिखूँ तो इसका मतलब होता है x is to y is equal to one is to two. ठीक है, तो ये रेशियो है, एक्स और वाई का रेशियो आपको दिया है वन इज टू टू। ओके, देखिए रेशियो का मतलब क्या होता है ना, ratio is nothing but like fraction, और फ्रैक्शन को हम हमेशा उसकी सिंपलेस्ट यूनिट में लिखते हैं। ठीक है, जैसे अगर एक्स के पास सपोज फाइव टॉफ़ीज़ हैं और वाई के पास अगर फिफ्टीन टॉफ़ीज़ हैं, ठीक है, तो अगर मैं इनका रेशियो निकालूँ ना, एक्स अपॉन वाई करूँ तो ये हो जाएगा फाइव बाई फिफ्टीन। और इसको हम लोग क्या करते हैं, हमेशा सिंप्लीफाई करते हैं ना, सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव वन ज़ा और फाइव थ्री ज़ा, तो एक्स इज टू वाई का रेशियो आ जाएगा वन इज टू थ्री। इसका मतलब क्या होता है ना कि रेशियो हमेशा अपने स्मॉलेस्ट यूनिट में रहेगा और वो वैल्यू को कभी भी आइडेंटिफाई नहीं करता, मतलब वैल्यू को आप इससे इक्वेट नहीं, आप ये नहीं कह सकते कि एक्स की वैल्यू वन है, क्योंकि हमें पता है कि एक्स की वैल्यू तो फाइव है। तो हम क्या करते हैं, इसको वन को फाइव बनाने के लिए इंटू फाइव कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि क्वांटिटी क्या है। लेकिन जब हमें मालूम नहीं होता तो हम क्या करते हैं, उसको किसी भी नंबर से या किसी भी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते हैं ताकि उसको हम वैल्यू की तरह यूज़ कर सकें। उसी को मैं बोलता हूँ बाय टेकिंग कॉमन मल्टीपल। तो कभी भी अगर आपको रेशियो दिया है तो आप बोलो let common multiple be be x, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी एक वेरिएबल एक्स है, तो let common multiple be a, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू जाएगी वन इंटू ए और वाई की वैल्यू जाएगी टू ए। अब आप इनके साथ कुछ भी कैलकुलेशंस कर सकते हैं। बेसिकली रेशियो के साथ आप कैलकुलेशंस नहीं कर सकते ना, कैलकुलेशंस का मतलब है प्लस और माइनस वाली कैलकुलेशन। सिंप्लीफाई तो कर सकते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड तो कर सकते हैं, प्लस माइनस करने के लिए आपको उसको वैल्यू में चेंज करना पड़ता है। तो हमेशा रेशियो को वैल्यू में चेंज करने के लिए कॉमन मल्टीपल ले ले, उसको किसी भी नंबर से वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर ले, और मान लेते हैं कि वो, क्योंकि एक ही सेम नंबर से तो हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं। ठीक है, तो चलिए अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन पे आते हैं। और ये है RIMC का ही क्वेश्चन, और आपसे पूछा गया है the angles of a quadrilateral are in the ratio. अच्छा, ये RIMC का सवाल नहीं है, लेकिन एक अच्छा सवाल है, चार ऑप्शंस भी दिए हैं इसमें। ठीक है, देखिए एंगल्स दिए हैं तो एंगल्स को मैं ऐसे ले लेता हूँ, suppose A is to B is to C is to D, चार एंगल्स हैं और इसको मैं six is to seven is to eight is to nine ले लिए। तो अभी मैंने बोला था कि हम लोग लेते हैं let common multiple be x, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्स एक्स, मतलब एंगल आ गया आपका सिक्स एक्स, और बी की वैल्यू कितनी होगी सेवन एक्स, सी की वैल्यू कितनी होगी seven x, sorry eight x, और डी की वैल्यू कितनी होगी नाइन एक्स। ओके, अब आप इनको वैल्यूज़ की तरह यूज़ कर सकते हो। ओके, और क्योंकि क्वाड्रिलेटरल में हमें इतना मालूम है कि क्वाड्रिलेटरल में सम ऑफ ऑल एंगल्स होता है 360 डिग्री, तो अगर मैं यहाँ पर सबको सम करूँ six x plus seven x plus eight x plus nine x, तो ये आपको कितना देगा 360 डिग्री देगा। ठीक है, और सबको अगर आप ऐड करोगे it's going to be how much, eight six fourteen twenty one thirty x is equal to three sixty degree. और एक्स आ गया आपका, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, एक्स ट्वेल्व आ गया तो सारे एंगल्स आप निकाल सकते हो, मतलब ए एंगल कितना आ गया ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू डिग्रीज। ठीक है, बी एंगल कितना आ गया सेवन ट्वेल्व eighty four degrees. Okay, C angle कितना आ गया एट ट्वेल्व ninety six degrees, D angle कितना आ गया nine twelve hundred and eight degrees. Okay, अब हमसे क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, देखिए ये मैं तभी कैलकुलेशन कर पाया ना ये प्लस वाली, जब मैंने इनको वैल्यू की तरह लिया, क्योंकि मुझे मालूम है कि चार, चारों एंगल्स का जो सम होगा ना it's going to be 360 degree in a quadrilateral. Okay, तभी हम एक्स की वैल्यू निकाल स-, स-, अ, सके जो कि हमारा कॉमन मल्टीपल था। ओके, तो जो भी हम कॉमन मल्टीपल लेते हैं वो हमें निकालना पड़ता है, तभी तो एग्जैक्ट वैल्यूज आती हैं। तो ये एग्जैक्ट वैल्यूज थी एंगल्स की। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया exactly two angles are obtuse, तो ऑब्ट्यूज का मतलब होता है 90 से बड़ा 180 से छोटा, तो बिल्कुल दो तो हैं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही लग रहा है हमें, क्योंकि एग्जैक्टली दो एंगल्स ही मेरे ऑब्ट्यूज हैं, तो मैं इस वाले स्टेटमेंट को करेक्ट बोल लेता हूँ, पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट दिया है कि two pairs of angles are supplementary, देख लो पेयर्स ऑफ एंगल्स कोई सप्लीमेंट्री दिख रहा है आपको? हाँ ये दिख रहा है, दिस एंगल्स आर सप्लीमेंट्री। ठीक है, तो बेसिकली ये, आ, यहाँ पर टू पेयर्स बोला है, ठीक है, और ये भी देखो तो ये भी आपस में क्या है सप्लीमेंट्री है, बिल्कुल सही है। तो टू पेयर्स क्या है आपस में सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री का मतलब होता है कि सम कितना होना चाहिए 180 डिग्री होना चाहिए। तो 72 और 108 का सम भी कितना आता है 180 डिग्री, और 84 और 96 का भी सम कितना आता है 180 डिग्री। ओके, इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी सही है, इसका मतलब इसका जो आंसर है वो है both A and B, both A and B statements are correct. Okay, ultimately यही बताना चाहता था कि आप रेशियो में कैसे कॉमन मल्टीपल लेते हैं और सारी कैलकुलेशंस रेशियोज की आप बाय टेकिंग कॉमन मल्टीपल ही लेते हैं, क्योंकि तभी आप रेशियोज को वैल्यूज में चेंज कर सकते हैं। ओके, तो आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट लगा होगा, और है भी। आप देखना RIMC के प्रीवियस ईयर्स में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जो रेशियो पर बेस्ड होते हैं। ओके, और आप ज़रूर इस सीरीज़ में हमसे जुड़े रहिए ताकि आपको बेनिफिट मिले, और मिलते हैं अगले कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।